नमस्कार फ्रेंड्स, दशहरे की सरल पूजा विधि आज हम आपसे शेयर करने वाले हैं मित्रों, जहाँ पर हमें पूजा करनी है। सबसे पहले उस स्थान को अच्छे से साफ़ कर लीजिए। तो बिल्कुल सरल विधि से हम पूजा करेंगे। तो ये देखिए, सांझी का भाई हमने दीवार पर लगा लिया है। दशहरे वाले दिन सांझी का भाई लगाया जाता है और सांझी माता को अष्टमी की या नवमी की कढ़ाई करके, अष्टमी या नवमी की कढ़ाई के बाद सांझी माता को उतार कर हमारे यहाँ सांझी का भाई दीवार पर लगा देते हैं। तो सांझी का भाई हमने दीवार पर लगा दिया है। सांझी का भाई कैसे बनाना है इसकी वीडियो भी हमारे चैनल पर अपलोड है। उसके बाद मित्रों, हमें गाय के गोबर से दस पतलियाँ बनानी है। तो देखिए, हम सबसे पहले पतलियाँ बना लेते हैं। बिल्कुल सीधा ही हम ज़मीन पर बना लेंगे, चौक हमें पूरने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल सरल विधि आज हम आपसे शेयर कर रहे हैं मित्रों। इस तरह से बनाएं ताकि हमारी दस पतलियाँ आसानी से ही आ जाएं। तो ये देखिए, हम जहाँ पर सांझी का भाई लगाते हैं वहीं पर हम पूजा करते हैं, तो वहीं पर मैं अपनी पतलियाँ लगा लेती हूँ। तो ये देखिए, हमने चार पतलियाँ लगा ली हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, चार पतलियाँ हमने लगा ली हैं। दो हम बीच में लगा लेंगे और चार दूसरी तरफ लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने ये पतलियाँ लगा लेनी हैं। इन्हीं की हमें पूजा करनी होती है। गाय का गोबर से ही ये पतलियाँ बनाई जाती हैं और ये गाय का गोबर आपको गौशाला से आसानी से ही मिल जाएगा। कहीं इसे रावण के रूप में, कहीं रामचंद्र जी के रूप में पूजा करते हैं। जैसे भी आपकी घर की परंपरा है उसी के अनुसार आपको उसी भाव से पूजा करनी है, क्योंकि रावण भी बहुत ही विद्वान थे, लेकिन अहंकारवश उसका वध हुआ और अहंकारवश उसका पतन हुआ। तो बुराई पर अच्छाई की विजय ही है दशहरे का नाम। तो इस तरह से हमें गाय के गोबर से दस पतलियाँ बना लेनी हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, हमें लेना है गेहूं का आटा और आटे से पूजन करना है। इनकी पतलियों के ऊपर थोड़ा-थोड़ा हम आटा अर्पित कर देंगे। तो इस तरह से हमें सभी के ऊपर थोड़ा-थोड़ा सा आटा अर्पित कर देना है। उसके बाद हमें लेनी है हल्दी। हल्दी से हम थोड़ी-थोड़ी हल्दी सभी के यहाँ पर समर्पित कर देंगे सभी को। तो ये देखिए, हम हल्दी समर्पित कर देते हैं। दशहरे की पूजा हमारे यहाँ सुबह की जाती है। आपके यहाँ कहाँ कब की जाती है ये आप अवश्य ही बताइएगा। ये पूजा हम जहाँ पर सांझी लगाते हैं और सांझी उतार कर वहीं पर सांझी का भाई लगाया जाता है। तो खुले से बेड़े में, चौक में ये पूजा हमारे यहाँ की जाती है। उसके बाद मित्रों, हमने एक फूल अर्पित कर देने हैं सभी जगह, जितने भी आपको फूल मिल जाते हैं। शुद्धिकरण मैंने पहले ही कर ली थी क्योंकि हमने चौक पूर लिया था, चौक को अच्छे से साफ़ कर लिया था। चाहे आप फूल से पहले शुद्धिकरण कर लीजिए। उसके बाद सभी जगह हम थोड़ा थोड़ा सा सिंदूर अर्पित कर देंगे। तो इस तरह से हमें सिंदूर ले लेना है और सभी जगह ऊपर ही सिंदूर को अर्पित कर देना है। एक बार पतलियाँ जमा लें, आप पूजा शुरू कर दें तो इनको हिलाना नहीं होता। पहले आप हिला सकते हैं लेकिन पूजा करते समय इन्हें नहीं हिलाना होता। उसके बाद हमें मोली रूपी वस्त्र सभी जगह अर्पित कर देना है और सांझी के भाई को भी आपको तिलक कर देना है, मोली रूपी वस्त्र अर्पित कर देना है, तिलक चावल लगा देने हैं। तो सारी जगह पर हम इसी तरह से मोली का धागा अर्पित कर देंगे। तो मैं सभी जगह पर मोली का धागा अर्पित कर दूंगी और जो आपने नवरात्रे बोए हुए हैं वो भी सभी जगह पर आपको अर्पित करने हैं। सांझी के भाई के कान पर भी नौरते रखने हैं और अपने घर के भाई भाइयों पे भी आपने कान पर जौ रखने हैं। जौ का बहुत अधिक महत्व है। अभी हमारे यहाँ थोड़े से ही नो जौ उगे हुए हैं क्योंकि आज दशहरा नहीं है, मैं डेमो वीडियो बना रही हूँ, तो इसीलिए जो जितने भी मेरे को जौ मिल पाए हैं वो सभी जगह मैं अर्पित कर दूँगी। तो देखिए हमने सभी जगह जितने भी जौ मुझे मिल पाए वो मैंने अर्पित कर दिए हैं। आप थोड़े ज़्यादा ज़्यादा रखिएगा क्योंकि ज़्यादा जौ रखना बहुत ही शुभ होता है। उसके बाद अपने घर के लड़कों के कान पे, भाइयों के कानों पर जौ रखे जाते हैं और भाई भी अपनी बहनों को गिफ्ट देते हैं। तो इसी तरह से हम सांझी के भाई को भी तिलक कर देंगे, थोड़े से अक्षत लगा देंगे हम और मोली रूपी वस्त्र अर्पित कर देंगे। तो हमारे यहाँ सांझी का भाई लगाया जाता है, आपके यहाँ लगाया जाता है या नहीं तो वो आप ज़रूर बताइए। और उसके बाद थोड़े से जौ हम सांझी के भाई के कान पर रख देंगे। तो ये देखिए थोड़े से जौ मैं कान पर छुआ कर यहाँ पर रख दूँगी। और उसके बाद मित्रों आपको दीप जला लेना है। दीपक पूजा में जलाकर उसके बाद खील और पताशों से आपको धोख मारनी है और दस कुजियाँ भरनी हैं। तो ये दस दीपक मैं रख रही हूँ, कुजियाँ इस समय मेरे पास नहीं थी। आपको दीपक मिलते हैं तो दीपक रख दीजिए, कुजियाँ मिलती हैं तो कुजियाँ भर कर रख दीजिए। लेकिन कुजियाँ हर जगह नहीं मिलती मिट्टी की, तो आप इस तरह से छोटे दीपक लेकर उनमें खील और पताशे भर कर भी रख सकते हैं। तो सभी जगह हम दस कुजियों का महत्व है। हर चीज़ आपको दस की संख्या में दे लेनी है, दस ही थेपलियाँ लेनी है, दस ही आपको कुजियाँ भरनी है। तो हर जगह हम दस कुजियाँ भर कर रख देते हैं।
तो देखिए, हमने दस कुजियाँ भरकर रख दी हैं और उसके बाद हम हाथ जोड़ लेंगे और थोड़े से फूल लेकर यहीं पर बैठकर हम दशहरे की कथा भी सुन लेंगे। एक जल का लोटा भर लेंगे और हाथ में कुछ फूल और कुछ अक्षत लेकर हम यहीं पर बैठकर दशहरे की कथा भी सुनते हैं, या आप सांझी के भाई की भी कथा सुन सकते हैं। उसके बाद ये फूल हम यहाँ सारी जगह पर छोड़ देंगे और हाथ जोड़ लेंगे और दक्षिणा हम पूजा में अर्पित कर देंगे। तो कुछ दक्षिणा आप अवश्य ही रखें। कई बार पूजा से में कुछ कमी रह जाती है, गलती हो जाती है, उसकी क्षमा के लिए हमें दक्षिणा अवश्य ही अर्पित करनी चाहिए। उसके बाद जो भी आप घर में प्रसाद बनाते हैं, हलवे का, पूरी का, खीर पत का, जो भी आपको भोग लगाना है वो भोग लगा दीजिए सांची के भाई को और सब जगह पर भोग थोड़ा थोड़ा सा अर्पित कर दीजिए। और इस तरह से दशहरे की सरल पूजा आप घर पर सुबह के समय कर सकते हैं। आपको दशहरे की सरल पूजा विधि कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो आप इसी तरह की और जानकारी के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारी तरफ से दशहरे की आपको हार्दिक हार्दिक बधाई। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।